तो यूट्यूब चैनल Lakhan Mali में आप सबका बहुत बहुत स्वागत दोस्तों। Reet 2020 सपनों की उड़ान, ये टारगेट आप सबका, इसी टारगेट को पूरा करने के लिए हमने यूट्यूब चैनल Lakhan Mali पर रीट के लिए संस्कृत, हिंदी और साइकोलॉजी का जो यहाँ पर ऑनलाइन क्लास का सिस्टम चला रखा है, उसी में आपको आज हम लेकर आए हैं बाल्यावस्था। इससे पहले आपको कई वीडियो हमने अपलोड किए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं सबके सब, हर मतलब टॉपिक से आपके सब सवाल बनने की संभावना पूरी पूरी है और आए हुए पुराने प्रश्नों को उसमें हमने शामिल किया है, तो उनको आप देख सकते हैं, अच्छे आपकी तैयारी कर सकते हैं। जितना आप अभ्यास करोगे, जितना आप सुनोगे, जितना देखोगे, जितना आप प्रैक्टिस करोगे, उतना ही आपको फ़ायदा मिलने वाला है दोस्तों। यदि परफेक्ट तैयारी आप चाहते हो तो ये सब आपको प्रैक्टिस करनी होगी, हर लाइन को आपको समझना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको सवाल सॉल्व करने होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। बाल्यावस्था के बारे में हम जानते हैं, क्योंकि बाल्यावस्था अवस्था या बाल विकास पूरा का पूरा इसमें से निश्चित रूप से आपका सवाल बनता है। तो बाल्यावस्था में सबसे पहले हम जानेंगे कि बाल्यावस्था को किन किन नामों से हम और जान सकते हैं या इसके कौन कौन से उपनाम हैं। यहाँ से गारंटी से आपका सवाल आता है।
तो बाल्यावस्था का आती है बाल्यावस्था।
सबसे पहले बात जो एक समय होता है वो छः से बारह वर्ष तक का जो एक टाइम पीरियड रहता है, ये बाल्यावस्था का एक काल कहलाता है। अब बात आती है कि बाल्यावस्था के कौन कौन से उपनाम हैं। ये उपनामों में से आ, मतलब हर एग्जाम में सवाल आता है दोस्तों, चाहे कोई भी एग्जाम आप दे लो, चाहे वो आप R TET, C TET, UP TET, MP TET, S TET, TGT, PGT, RPSC second, third, first, कोई भी ग्रेड हो, हर एग्जाम में यहाँ से सवाल आता है और हर बार एग्जाम में सवाल आया है। तो आपको एक एक चीज को अच्छे से समझना है। सबसे पहले है निर्माण, निर्माणकारी काल। तो निर्माणकारी काल जो है बाल्यावस्था को कहते हैं। एक बात तो ये आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों, हम सभी पूरी की पूरी जो हमारा बाल विकास जो है, जितनी भी अवस्थाएं इनसे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट आपकी परिभाषाएं हैं, वो परिभाषाओं का एक वीडियो हम अलग से बनाएंगे। तो वो जैसे ये हम ये तीनों अवस्थाएं हो जाएंगी, उसके जस्ट तुरंत बाद में एक हम पूरा कंप्लीट ऐसा वीडियो बनाएंगे जिसमें सारी परिभाषाएं आ जाएंगी, जिससे बाहर एक भी परिभाषा आपकी एग्जाम में नहीं आएगी, और जो पहले आ चुकी है उन सारी परिभाषाओं को आपको व्याख्या के साथ में समझाया जाएगा और एक ट्रिक आपको बताई जाएगी कैसे आप परिभाषा को याद रख सकते हो। तो इसको हम कहते हैं बाल्यावस्था को निर्माणकारी काल, फ्रायड ने कहा है वैसे। उसके बाद में दूसरी अवस्था होती है, इस, मतलब इसी अवस्था को दूसरा नाम है चुस्ती की अवस्था। तो एक नाम हो गया निर्माणकारी काल, दूसरा नाम हो गया चुस्ती की अवस्था, यानी इस अवस्था को चुस्ती की अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि इस, इस समय में बालक जो है बहुत ही चुस्त रहते हैं, एकदम मस्त रहते हैं, ठीक है, और व्यस्त रहते हैं, तो इस अवस्था को हम चुस्ती की अवस्था भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में है आपका व्यक्तित्व निर्माण की अवस्था, यानी व्यक्तित्व निर्माण की अवस्था भी इसको कहते हैं, क्योंकि व्यक्तित्व का निर्माण यहां से ही होता है बच्चे का। जो बालक होता है उसका व्यक्तित्व का निर्माण जो होता है बाल्यावस्था में ही होता है, तो व्यक्तित्व निर्माण की अवस्था इसको हम कहते हैं। इसके बाद में मिथ्या परिपक्वता का काल, तो ये जो है आपकी बाल्यावस्था, इसको मिथ्या परिपक्वता का काल भी कहते हैं, क्योंकि यह जो बालक होते हैं वो परिपक्व नहीं होते, लेकिन एक मिथ्या परिपक्वता की अवस्था इसलिए कहते हैं क्योंकि ये मिथ्या अपने आप को परिपक्व मानते हैं, झूठ मूठ से, वास्तविक रूप में परिपक्व होते नहीं है, तो मिथ्या परिपक्वता का काल हम इनको कहते हैं। वैचारिक क्रियावस्था, वैचारिक क्रियाएं वो यहाँ पर करने लगते हैं, ठीक है ना, थिंकिंग एक्शंस यहाँ पर वो करने लगते हैं, तो विचार विमर्श करने लग जाते हैं, चिंतन करने लग जाते हैं, तो ऐसे करके वैचारिक क्रिया अवस्था भी इसको हम कह सकते हैं। अगला इसमें है आपका मूर्त चिंतन की अवस्था। तो यहाँ पर जो बच्चे हैं वो मूर्त चिंतन करना स्टार्ट कर देते हैं, यानी मूर्त चिंतन करने लग जाते हैं। यानी मूर्त का मतलब हो गया कि जो चीज हम देख पा रहे हैं प्रत्यक्ष रूपेण, उसके विषय में चिंतन करना, वो यहाँ पर स्टार्ट कर देते हैं, चिंतन करने लग जाते हैं, इसीलिए मूर्त चिंतन की अवस्था इसको हम कह सकते हैं। इसके बाद में है खेल की आयु। तो ये आपको ध्यान रखना है, खेल की आयु यानी गेम एज और एक गेंग एज, ये दोनों आपको साथ में याद रखना है, gang age and game age, ठीक है। और ये तो हो गया आपकी खेल की आयु, और एक हो गई समूह की या टोली या दल की अवस्था। तो गैंग एज और गेम एज दोनों एक साथ में याद रहेंगे आपको। तो खेल की आयु भी बाल्यावस्था को कहते हैं, समूह या टोली या दल की अवस्था भी बाल्यावस्था को कहते हैं। इसके बाद में प्रारंभिक शिक्षा की अवस्था, प्रारंभिक शिक्षा की अवस्था, तो बाल्यावस्था को हम प्रारंभिक शिक्षा की अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि यहां से प्रारंभिक शिक्षा जो है वो स्टार्ट होती है बालक की, ठीक है। तो प्रारंभिक शिक्षा का एक ये समय रहता है, इसीलिए ये प्रारंभिक शिक्षा की अवस्था कहलाती है बाल्यावस्था। इसके बाद में है प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल या समाजीकरण की अवस्था, क्योंकि यहाँ पर समाज के बीच में एक प्रतिद्वंद उत्पन्न होता है। बाल्यावस्था के बालक और समाज के मध्य में एक प्रतिद्वंद की स्थिति बनती है। वो चाहता है कि भाई जैसा मैं करूं वैसा वैसा समाज में होना चाहिए, ठीक है, लेकिन वो समाज चाहता है कि भाई ये सब ठीक नहीं है। जैसे एक तो उनमें क्या एक प्रतिद्वंद उत्पन्न होता है दोनों के बीच में, तो वो है प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल। ये बहुत बार आ चुका है सवाल, ये, ये वाली लाइन। अनोखा काल, तो अनोखा काल जो है वो बाल्यावस्था को कहते हैं। तो आपको पता है कि सभी प्रकार की दृष्टि से देखा जाए तो जो बाल्यावस्था है वो एकदम अनोखा काल है, ठीक है, अनोखा काल है एकदम, क्योंकि इससे पहले हम शैशवावस्था की बात करते हैं तो वहां बहुत ज़्यादा समझदारी कुछ होती नहीं है बालक के अंदर, बहुत छोटा बच्चा रहता है, ठीक है, जितना ज़्यादा सामाजिक होता नहीं है वो। लेकिन यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें परिवर्तित हो जाती हैं, सामाजिक भी होने लगता है, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ों का विकास यहाँ पर होने लग जाता है। हालांकि विकास की गति मंद हो जाती है इस जगह। तो ये अनोखा काल होता है, एक विचित्र और अनोखा काल रहता है।
संवेगात्मक विकास का विचित्र काल कहलाता है ये, क्योंकि यहाँ विभिन्न प्रकार के जो संवेग हैं वो यहाँ पर विकसित होते हैं और वो यहाँ पर दिखने लगते हैं। संवेगात्मक विकास यहाँ पर होने लगता है बच्चों का, तो इसलिए उसको संवेगात्मक विकास, विकास का विचित्र काल कहते हैं। व्यवहार का काल, नकारात्मक व्यवहार का काल का मतलब है कि यहाँ पर जो बालकों में व्यवहार देखा जाता है वो नकारात्मक प्रवृत्ति वाला व्यवहार होता है दोस्तों ज्यादातर। मतलब ये हुआ कि जो बालक होता है वो बाल्यावस्था का बालक ज्यादातर नकारात्मक व्यवहार करता है, यानी कि कोई आप काम करवाने के लिए कहते हैं, कोई काम के लिए आपने बोला तो वो एक बार उसके लिए मना करता है कि नहीं मैं नहीं करूंगा, मेरे से नहीं होगा, हालांकि बाद में वो कर भी देता है। तो उसके व्यवहार में नकारात्मकता ज्यादा रहती है, ये उसकी एक प्रकृति रहती है। प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल ये पहले आ चुका हो गया है, ठीक है, तो ये वापस रिपीट हो गया। तो ऐसे करके हमारा ये जो जितने भी आपकी लाइन है ये हर लाइन आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बाल्यावस्था को किन किन नामों से हम जानते हैं, कौन कौन से उपनाम है बाल्यावस्था के, ये आपको सब ध्यान में रखना है। हर लाइन से आपके प्रश्न बनता है, तो यहां से आपका सवाल निश्चित रूप से आना है, तो आपको एक एक लाइन ध्यान में रखनी है, ठीक है ना। तो ये हो गए हमारी विष, ये उपनाम हो गए। अब हम बात करते हैं कि जो बाल्यावस्था के बालक होते हैं उनकी क्या विशेषताएं होती हैं बाल्यावस्था के बालकों की। तो अब हम बात करते हैं विशेषताओं की कि जो बाल्यावस्था के बालक हैं आपके, उन बालकों की क्या विशेषताएं होती हैं वो हम देखते हैं। बाल्यावस्था के बालकों की विशेषताएं, सबसे पहली जो विशेषता है वो है आपकी शारीरिक विकास में स्थिरता, ठीक है। आपको पता है कि भाई जैसे जितने भी प्रकार के विकास हैं उनमें यहाँ पर मंद गति मंद हो जाती है विकासों की, विकास की गति। तो पहली बात हो गई शारीरिक विकास में स्थिरता आने लगती है, ठीक है। यानी कि जैसे एक तो है आपका शैशवावस्था में जो विकास हो रहा है तीव्र गति से होता है, लेकिन बाल्यावस्था में आके मंद हो जाता है विकास, ठीक है। विकास तो चलता रहता है लेकिन उसकी जो गति है वो मंद हो जाती है। तो शारीरिक विकास में स्थिरता आ जाती है। उसके बाद में है मानसिक विकास में स्थिरता आ जाती है। उसके बाद में जिज्ञासा प्रवृत्ति में प्रबलता होती है। अब जिज्ञासा प्रवृत्ति जो है यहाँ पर वो प्रबल हो जाती है, यानी जिज्ञासा यानी जानने की, कोई भी किसी भी चीज़ को जानने की इच्छा जो रहती है बालक में, कोई भी चीज़ उसने देखी, कोई भी उसको नया कुछ दिखा तो वहां पर वो प्रश्न करता है, जिज्ञासा अपनी करता है। तो जिज्ञासा की जो प्रवृत्ति है वो बहुत प्रबल यहाँ पर पाई जाती है बाल्यावस्था के बालकों में।
इसके बाद में यथार्थवादी दृष्टिकोण। इससे पहले हमने देखा जैसे कि शैशवावस्था की हम बात करें तो उसमें काल्पनिक जगत में विचरण करते हैं बच्चे, लेकिन यहां पर यथार्थवादी दृष्टिकोण होने लगता है, यानी कि वास्तविकता से यहां पर संबंध होता है, वो वास्तविकता से जुड़ जाते हैं, वास्तविकता से धीरे धीरे उनका परिचय होने लगता है। इसके बाद में है रचनात्मकता का विकास। रचनात्मकता का विकास का यह मतलब जो है वो है क्रिएटिविटी, यानी सृजनात्मकता का विकास। बच्चों के अंदर सृजनात्मकता का जो विकास है वो यहाँ पर आपका रचनात्मकता से है, क्योंकि हमें पता है कि जो सृजनात्मकता या क्रिएटिविटी या रचनात्मकता, इसका जो विकास का प्रारंभ है वो बाल्यावस्था से ही प्रारंभ होता है, बाल्यावस्था से स्टार्ट हो जाता है। तो रचनात्मकता का काल इसको हम कहते हैं। इसके बाद में है संग्रह करने की प्रवृत्ति। तो बाल्यावस्था के बालकों में किसी भी चीज, वस्तु, किसी भी चीज को संग्रह करने की प्रवृत्ति उसमें देखी जाती है, यानी चीज़ों को इकट्ठा करने की उसमें प्रवृत्ति होती है। चाहे वो पेन हो सकते हैं, ज्योमेट्री बॉक्स हो सकते हैं, ठीक है, कोई भी आपके बैग हो सकता है, कोई भी जूते हो सकते हैं, कुछ भी एनीथिंग, कुछ भी हो सकता है, वो उनको संग्रह करने की प्रवृत्ति उसमें पाई जाती है। चोरी व झूठ बोलना, ये भी इनकी एक विशेषता होती है। चोरी व झूठ बोलना, यानी बच्चे चोरी करना यहाँ से सीख सीखते हैं, चोरी करने लग जाते हैं, झूठ बोलना सीख जाते हैं। अब ये है कि इन सब से हमें बचाना है, चोरी करना, झूठ बोलना, तो हमें उनको एक उचित व्यवहार उनके साथ में करना होगा और उनको एक सही रास्ते पर लाने के लिए हमें उनको व्यवहारिक जानकारी उनको देनी पड़ेगी और वो आपको प्रेम और स्नेह के साथ में देनी पड़ेगी, सहानुभूति के साथ में ये सब आप उस, उनको समझाना होगा। तो चोरी व झूठ बोलना हो गया। इसके बाद में सामाजिकता व नैतिकता का विकास। सामाजिकता का विकास होने लगता है, उसमें कुछ नैतिक गुणों का विकास होता है। अब जैसे जैसे हम बताते जाएंगे उसको कि भाई ये मान लो चोरी है तो इसको चोरी करना ठीक नहीं है, किसी के सामान को मान लो बिना पूछे उठा लेना ये गलत बात है, कोई भी जो जो चीज़ आप समझाते जाओगे उसको, वो नैतिक विकास उसका होता चला जाएगा। और जैसे जैसे वो लोगों से मिलता जाएगा, उसको हम बताएंगे कैसे किससे बात करनी चाहिए, कहाँ पर किस प्रकार का व्यवहार होना चाहिए, ये सामाजिकता का विकास उसका जो एरिया है वो बढ़ता चला जाता है। निरुद्देश भ्रमण की प्रवृत्ति पाई जाती है बाल्यावस्था के बच्चों में। वो निरुद्देश घूमते रहते हैं, भ्रमण करते रहते हैं, उनको कोई मतलब नहीं है, बस आए स्कूल से आए, बैग पटका और रवाना हो लिए और भ्रमण करते जा रहे हैं, खाना पीना सब छोड़ देते हैं, वो घूम रहे हैं दोस्तों के साथ में बस, और कोई ज़्यादा उनको टेंशन वेंशन कुछ होती नहीं है, बस इस प्रकार से वो निरुद्देश भ्रमण करते हैं। और इसी अवस्था में भाई बहनों में आपस में झगड़ा बहुत ज़्यादा होता है, तो भाई बहनों में झगड़ा यहाँ पर सबसे ज़्यादा देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद में खेल में रुचि रहती है, तो खेल में बहुत विशेष रुचि इनकी पाई जाती है, तो ये अक्सर बच्चे ज़्यादातर खेलने में लगे रहते हैं। नेता बनने की प्रवृत्ति इन बच्चों में पाई जाती है, ठीक है। नेता बनने का मतलब है किसी भी मतलब एक समूह, किसी भी दल, किसी भी ग्रुप का कोई भी कार्यक्रम है उसका नेतृत्व करना, उसकी लीडरशिप करना, वो अपने आप कोई खेल खेल रहे हैं तो उसके अंदर ऐसा कुछ करना, चोर सिपाही का खेल है तो उसके अंदर नेता बनने की प्रवृत्ति उसमें पाई जाती है, तो वहां पर वो गुण उसके दिखते हैं। बहिर्मुखी व्यक्तित्व, अब इसमें बालक का जो व्यक्तित्व है बहिर्मुखी प्रवृत्ति वाला होता है, ठीक है। उसके बाद में भाषा का विकास, और यहाँ पर भाषा का विकास हो जाता है बच्चे का, धीरे धीरे भाषा का प्रयोग करने लगता है, वाक्य बोलने लगता है, ठीक है, और धीरे धीरे वो धीरे धीरे सीख जाता है और वो उसकी भाषा धीरे धीरे अच्छी हो जाती है। और आपको पता है कि अनुकरण से सीखता जाता है, जैसा जैसा वो देखता है सुनता है वैसा वैसा वो सीखता जाता है।
के अलावा
संवेगों पर नियंत्रण, ये भी एक विशेषता है बाल्यावस्था के बालकों की, यानी कि उसके जो संवेग हैं उन संवेगों पर वो नियंत्रण करना स्टार्ट करता है, यानी उस पर कंट्रोल करने की उसमें वो स्टार्ट हो जाती है चीज़ें, क्योंकि वो समझदार होता है, उसको पता लगता है कि भाई आ, सामने कौन है, उसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, तो वो अपने संवेगों पर नियंत्रण सीख जाता है। इसके बाद में है समलिंगीय की भावना का विकास, समलिंगीय समूह भावना का विकास, यानी समलिंगीय समूह भावना का विकास यहाँ पर है बच्चों में होता है। मतलब ये है कि जैसे लड़का है तो वो लड़का के प्रति आकर्षित रहता है, यानी उनसे दोस्ती करना, उनसे बातें करना, उनके साथ में खेलना मिलना जुलना, और लड़कियां हैं तो वो लड़कियों के प्रति ये सब करती हैं, यानी समलिंग के समान, लड़का लड़का, लड़की लड़की। प्रतिस्पर्धा का विकास, इन आपस में इनमें प्रतिस्पर्धा का विकास होता है, यानी कंपटीशन का विकास होता है, एक दूसरे से आगे बढ़ने का विकास होता है, एक दूसरे से आगे निकलने का विकास, ये एक ऐसा एक उनमें कंपटीशन की भावना का विकास होता है। तो ये इनकी विशेषता हो गई। इससे पहले हमने बात की थी कि बाल्यावस्था का उपनाम क्या है। हर लाइन से प्रश्न बनेगा दोस्तों, चाहे वो उपनाम की बात कर लो चाहे वो विशेषताओं की बात करो, यहां से निश्चित सवाल आपके आएगा। अब आप हमको आ, आपको बात करनी है इसमें, हम आपको बताएंगे इसके अंदर कि जो बाल्यावस्था के बच्चे हैं उनकी शिक्षा किस प्रकार की होनी चाहिए, इस अवस्था के बालकों की शिक्षा कैसी होनी चाहिए। तो बहुत ही सिंपल है, नैतिक शिक्षा इनको दी जानी चाहिए, व्यवहारिक रूप से, कहानी के माध्यम से, कथा के माध्यम से, किसी भी प्रकार से, खेल के माध्यम से, तो उनको नैतिक शिक्षा का ज्ञान करवाना चाहिए। प्रेम व सहानुभूति पूर्वक व्यवहार उनसे करना चाहिए, क्योंकि बच्चे को आप पीट करके, फटकार करके, डांट करके कुछ सिखा नहीं सकते, ठीक है, तो वो तो ढीठ हो जाएगा फिर। तो आपको प्रेम सहानुभूति पूर्वक व्यवहार करना चाहिए। क्रिया व खेल के माध्यम से उनको शिक्षा देनी चाहिए, ठीक है, यानी खेल में, खेल खेल में शिक्षा देना चाहिए, लर्निंग बाय डूइंग के आधार पर उनको शिक्षा दी जानी चाहिए। सामाजिकता का विकास हो इस प्रकार की शिक्षा उनको देनी चाहिए, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं जिनसे हम इसमें ये सब डेवलप कर सकती है, उसको प्रोत्साहित करना चाहिए।
की जो प्रवृत्ति हैं संचय
बच्चे के अंदर जो संचय करने का, यानी कि कोई भी चीज़ संग्रह करने की उसके अंदर जो प्रवृत्ति है उसको प्रोत्साहित करना चाहिए, उसको मोटिवेट करना चाहिए उसको।
जिज्ञासा की संतुष्टि, बालक के अंदर जो जिज्ञासा है, प्रश्न पूछने की इच्छा होती है, कोई भी सवाल करता है तो उसको डांट फटकार करके चुप नहीं कराना है, बल्कि उसकी संतुष्टि करनी है। इस प्रकार की व्यवस्था हो। भाषा ज्ञान पर बल देना चाहिए। बच्चे का जो भाषा का ज्ञान है उस पर बल देना चाहिए, उसको अवसर दिए जाने चाहिए, उसको चांस मिलने चाहिए, धीरे धीरे उसको हमें अभ्यास करवाना चाहिए। और क्योंकि हमें पता है कि भाषा का ज्ञान या भाषा जो है वो सिर्फ बोलने पर ही आ सकती है, तो उसको हम अभ्यास करवाएंगे। संवेगों पर नियंत्रण की शिक्षा, धीरे धीरे वो संवेगों पर नियंत्रण करना सीखे, ऐसी उसको हमें शिक्षा देनी चाहिए, क्योंकि संवेगों पर नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी है। कहाँ पर कौन सा संवेग और कब और कितना, कितनी मात्रा में होना चाहिए, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट और मायने रखती हैं। जैसे कि अरस्तु ने कहा है, अरस्तु का एक कथन है, उन्होंने कहा कि क्रोध करना बहुत ही आसान होता है, किंतु उचित मात्रा में, उचित समय पर, उचित व्यक्ति पर, उचित प्रयोज्यों के लिए क्रोध करना आसान नहीं होता। तो ये चीज हम उसको सिखाएंगे बच्चे को। पाठ्य सहगामी क्रियाओं का, क्रियाओं की व्यवस्था, यानी पढ़ाई के साथ साथ में इतर जो एक्टिविटीज होती हैं, अदर एक्टिविटीज, उनका भी यहाँ पर आयोजन होना चाहिए। और लास्ट है पर्यटन और स्काउटिंग की व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि पर्यटन और स्काउटिंग के थ्रू बालक को व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति होती है, यानी कि औपचारिक शिक्षा के अलावा अनौपचारिक शिक्षा भी बहुत जरूरी होती है। तो शिक्षा जो मिल रही है उसको किताब के अलावा जो बाहर से शिक्षा मिलेगी वो पर्यटन स्काउटिंग के द्वारा उसको व्यवहारिक जानकारी मिलती है, व्यवहारिक शिक्षा वहाँ से मिलती है। तो ये थे दोस्तों, आज हमने बात की थी यहाँ पर बाल्यावस्था के उपनाम कौन-कौन से हैं, बाल्यावस्था की क्या-क्या विशेषता हैं और बाल्यावस्था की किस प्रकार की शिक्षा का स्वरूप उनका होना चाहिए। इन तीनों चीज़ों में से आपका हर लाइन से सवाल आपका बनता है दोस्तों। जो पहले आपके सवाल आ चुके हैं वो सारे के सारे इनमें हमने शामिल किए हैं। तो ये आपका वीडियो आज कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और फिर मिलेंगे आपको अगली वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।